आठ दिसंबर को महानिर्मिति के खापरखेड़ा थर्मल पावर स्टेशन पर 210 मेगावाट क्षेत्र में कोयले से लदी एक कन्वेयर बेल्ट में लगी आग की पृष्ठभूमि में ऊर्जा राज्य मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने आज घटनास्थल का निरीक्षण किया। उन्होंने केंद्र के इलेक्ट्रिकल और फायर ऑडिट कराने के भी निर्देश दिए। इस अवसर पर निदेशक चंद्रकांत थोटवे, कार्यकारी निदेशक प्रभारी प्रकाश खंडारे, मुख्य अभियंता राजू खूगे उपस्थित थे।
आग के सही कारण का पता लगाने के लिए विशेषज्ञों और संगठनों की मदद लें। उन्होंने अगले 10 दिनों तक दो कन्वेयर बेल्ट में से एक को उतारकर बिजली बहाल करने के लिए दिन रात काम करने के निर्देश दिए। साथ ही इलेक्ट्रिकल और फायर फाइटिंग का तत्काल ऑडिट कराएं, नेशनल फायर कॉलेज से मदद लें, ऐसे निर्देश डॉक्टर राउत ने सभी अधिकारियों को दिए। ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो, उन्होंने महानिर्मिति के प्रबंधन को सुधारात्मक कार्रवाई करने और दीर्घकालिक उपाय करने के लिए निदेशक स्तर पर एक समिति गठित करने का निर्देश दिया। इस अवसर पर मुख्य अग्निशमन अधिकारी और सलाहकार शशिकांत पापड़े, उप मुख्य अभियंता शरद भगत, अरुण पेटकर, प्रफुल्ल कूटेमाटे, जितेंद्र ढेमरे, अधीक्षक अभियंता डॉक्टर अनिल काटोए, संजय पखान, संजय तायडे, विश्वास सोमकुवर, बिजली घर के संबंधित अधिकारी भी मौजूद रहे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.